नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का VidyaGram में। प्यारे दोस्तों, आज हम आप सभी के लिए लेकर के आए हैं वन शॉट, यानी कि इसमें हम कोशिका चैप्टर का पूरा अध्याय सिर्फ एक ही वीडियो में कवर करने वाले हैं। क्योंकि आप जैसे कि जानते हैं कि हमने पिछले क्लास में, यानी पिछले सात क्लास में हमने कोशिका को डिटेल से पढ़ा है, तो आज हम उसी का वन शॉट लेकर के आपके सामने उपस्थित हुए हैं। आप लोग पेन पेपर लेकर के बैठ जाइए और क्वेश्चन पढ़ते हुए जिसका जो आपको आंसर लगता है वो आंसर लिख लीजिए। उसके बाद हम जो आंसर बताने वाले हैं वो भी लिख लीजिए और फिर लास्ट में चेक करिएगा कि आपने इक्यावन क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन आपने सही किया और उसको आपको कमेंट में बताना है, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट जानकारी आप लोगों के लिए ये भी है कि ये जो आप दिख रहे हैं ये है आपका फाइव स्टार सीरीज, यानी कि इसमें हम पाँच क्वेश्चन मात्र पाँच मिनट में, और वो भी जो क्वेश्चन पाँच बार से ज़्यादा बार रिपीट हो चुका है रेलवे के एग्जाम में, उन क्वेश्चन को हम यहाँ पे हल करने वाले हैं। कल हमारा ये पहला लेक्चर शूट होने वाला है, तो आप लोग कल ज़रूर इसमें जुड़िए, ठीक है। तो यहाँ से हम शुरू करने वाले हैं फाइव स्टार सीरीज। तो आज हम चलते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ। देखिए, पहला क्वेश्चन हमारा क्या कर रहा है, कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है। और पहले ही हम आप लोगों को बता देते हैं कि ये वन शॉट वीडियो है, इसमें हम क्वेश्चन पढ़ेंगे और साथ ही साथ इसका हम आंसर देने वाले हैं, यानी कि इसको एक्सप्लेन नहीं करेंगे क्योंकि हमने पिछले सात क्लास में इसे बेहतर ढंग से एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है। तो देखिए, ये कह रहा है कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कह रहा है प्रोकैरियोटिक कोशिका का अपरिभाषित केंद्रक क्षेत्र क्या कहलाता है, तो इसका right answer option number D में जो है केंद्रकाभ, ये इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कोशिका में लिपिड अणुओं का संश्लेषण किसके द्वारा होता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका। यहाँ पे लिपिड का संश्लेषण होता है। जब पूछे वसा का संश्लेषण, सॉरी लिपिड ही वसा है, और जब पूछे प्रोटीन का संश्लेषण तो वो हो जाएगा रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी कि रुक्ष अंतर्द्रव्यीय जालिका, यानी कि तब बी नंबर आंसर होगा। लेकिन यहाँ कह रहा है लिपिड का संश्लेषण, इसलिए हो जाएगा चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका, ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है। चलिए चार नंबर क्वेश्चन कह रहा है कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहते हैं, तो इसका सही आंसर होने वाला है राइबोसोम। राइबोसोम को हम कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं। लाइसोसोम को एटम बम या सफाई कर्मी कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को हाउस ऑफ मतलब पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं, यानी कोशिका का ऊर्जा घर कहते हैं। हरित लवक ये रसोई घर है, यानी कि पादप कोशिका में, ठीक है। तो इसका सही आंसर होने वाला है option number B ribosome protein factory, ठीक है। चलिए पाँच नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है कोशिका का शक्तिगृह किसे कहते हैं। जैसे कि बताए कोशिका का शक्तिगृह माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं, क्योंकि यहीं पे एटीपी के फॉर्म में ऊर्जा स्टोर होता है, ठीक है। चलिए छः नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है कोशिका का ट्रैफिक पुलिस कौन है, तो ट्रैफिक पुलिस के नाम से हम जानते हैं कोशिका के इस गोल्जी काय को, यानी कि ऑप्शन नंबर डी में जो है, जिसे हम इंग्लिश में गोल्गी बॉडी बोलते हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है। ट्रैफिक पुलिस हम नाम दिए थे गोल्जी काय को, ठीक।
चलिए सात नंबर क्वेश्चन कह रहा है कोशिका की खोज किसने की? तो इसका सही आंसर होने वाला है कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया। लेकिन जब जहाँ पर कहे कि जीवित कोशिका की खोज किसने की तो हो जाएगा एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। यहाँ कह रहा है कोशिका की खोज, सिर्फ कोशिका की खोज कहे तो ये सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक ने किया था, ठीक है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है। ये क्वेश्चन कह रहा है ओमिनस सेलुला ई सेलुला किसने कहा? तो ये कहा था ओमिनस सेलुला ई सेलुला Rudolf Virchow, option number D. देखिए कोशिका सिद्धांत किसने दिया था? एम जे स्लाइडन एवं टी स्वान ने कोशिका सिद्धांत दिया, लेकिन कोशिका सिद्धांत देने के बाद भी उसे यह पता नहीं था कि नया कोशिका का जन्म कैसे होता है। तो नया कोशिका का जन्म कैसे होता है इसके बारे में बताया था रुडोल्फ विर्चो ने। इन्होंने अपने भाषा में कहा था ओमिनस सेलुला ई सेलुला, यानी कि जो नई कोशिका का जन्म होता है वो पहले से स्थित पुराने कोशिका से ही होता है। तो ये ऑप्शन नंबर डी इसका सही है, ओमनिस सेलुला ई सेलुला रुडोल्फ विर्चो ने कहा था, ठीक है। ये क्वेश्चन कर रहा है जीवित कोशिका का खोज किसने किया? तो सही आंसर है जीवित कोशिका का खोज ल्यूवेन हॉक ने किया था। और मृत कोशिका का खोज किसने किया था? मृत कोशिका का रॉबर्ट हुक ने किया था। याद रखने का ट्रिक बताए थे कि हुक से निकाला और वो मर गया, इसलिए मृत कोशिका के बारे में कहेगा तो रॉबर्ट हुक, जीवित कोशिका के बारे में एंटोनी वॉन ल्यूवेन हॉक, ठीक है। आप लोगों ने यहाँ देखा होगा ये नौ नंबर और ये आठ नंबर थोड़ा आगे पीछे हो गया, ठीक है। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है मानव में गुणसूत्र कितने जोड़ी पाया जाता है? तो ना तो ऑप्शन ए सही है, ना ही सी, ना बी और ना ही डी। इसका हो जाएगा तेईस जोड़ी, ठीक है। और संख्या में पूछे तो छियालीस पाया जाता है, ठीक है। हमने यहाँ पे कोई भी ऑप्शन आप यहाँ पे नहीं रखा था, यानी कि यह चारों ऑप्शन गलत है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तेईस जोड़ी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, ये कह रहा है हक्सले के अनुसार सभी जीवों की शरीर की भौतिक इकाई किसे माना गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जीव द्रव्य, यानी कि जीव द्रव्य को शरीर की भौतिक इकाई माना गया है, किसके द्वारा? हक्सले के द्वारा, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कह रहा है जीव शरीर के रचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई कौन से हैं? देखिए जीव शरीर की रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई हम कोशिका को मानते हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो गया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कह रहा है मानव शरीर का ऊर्जा मुद्रा क्या है? तो मानव शरीर का ऊर्जा मुद्रा एटीपी होता है, जो माइटोकॉन्ड्रिया में निर्माण होता है। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ठीक। हम इसको डिटेल्स में बताएं हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो इससे पहले के सातों वीडियो को आप जा, जाकर जरूर देखें, ताकि ये सारा सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। आज रिवीजन के दृष्टि से हम आप लोगों के लिए वन शॉट लाए हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है साइटोलॉजी के जनक कौन है, यानी कि साइटोलॉजी यानी कि कोशिका विज्ञान के जनक कौन है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा रॉबर्ट हुक, जिन्होंने सबसे पहले कोशिका का खोज किया था, वही साइटोलॉजी के जनक भी हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कह रहा है, ये क्वेश्चन कह रहा है ल्यूवेन हॉक ने खोजा था। तो ल्यूवेन हॉक ने क्या खोजा था? ल्यूवेन हॉक ने जीवित कोशिका का खोज किया था। इसमें बैक्टीरिया भी जीवित कोशिका है, शुक्राणु भी जीवित कोशिका है, प्रोटोजोआ भी जीवित कोशिका है, rbc भी जीवित कोशिका है, तो इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, यानी कि इनमें से सभी, यानी कि इन सभी का खोज ल्यूवेन हॉक ने किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है साइटोलॉजी शब्द किसने दिया? देखिए साइटोलॉजी किसे कहते हैं? कोशिका विज्ञान, जिसे इंग्लिश में साइटोलॉजी कहते हैं। इसका फादर मानते हैं रॉबर्ट हुक को, लेकिन साइटोलॉजी शब्द दिया था हर्टविन ने। ऑप्शन नंबर डी में आप लोगों को दिख रहा होगा हर्टविंग, तो हर्टविंग ने साइटोलॉजी शब्द दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करा, ये करा द सीक्रेट ऑफ नेचर किसकी पुस्तक है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होने वाला है, ल्यूवेन हॉक। इन्होंने ही जीवित कोशिका खोज किया था और इसी ने अपना बुक लिखा था द सीक्रेट ऑफ नेचर, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए चलते हैं हम अठारह नंबर क्वेश्चन की तरफ। अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है संसार की सबसे छोटी इकाई, सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा संसार की सबसे छोटी कोशिका है। इसे हम P P L O, P P L O या फिर इसे एम एल ओ के नाम से भी जानते हैं। तो P P L O हो, एम एल ओ हो या एम एल ओ हो या माइकोप्लाज्मा हो, तो इसका सही आंसर माइकोप्लाज्मा हो जाएगा। यानी कि इनमें से कोई भी तीनों में से ऑप्शन में से होगा तो आपको टिक कर देना, यानी सबसे छोटी इकाई माइकोप्लाज्मा, उसी का दूसरा नाम पी पी एल ओ और एम एल ओ है, ठीक है। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन तरफ चलते हैं। ये क्वेश्चन करा इनमें से कौन दोहरे झिल्ली वाला कोशिकांग है? देखिए इसमें से माइटोकॉन्ड्रिया जो है, सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया ही दोहरे झिल्ली से युक्त है। जैसे कि एक तरह से ये माइटोकॉन्ड्रिया है, उसके बाद दोहरी झिल्ली इस तरह से धंसा होता है जिसे हम क्रिस्टी कहते हैं। तो आपको पढ़ाए थे डिटेल में, अगर पढ़ना है तो आप जाकर के पिछले क्लास को जरूर देखिए, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो दोहरी झिल्ली से ढका हुआ होता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम लेकर के आए हैं कौन एकल झिल्ली से होता है, कौन दोहरी झिल्ली से। देखिए एकल झिल्ली से पाया जाता है राइबोस यानी कि इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, रिक्ति और गोल्गी बॉडी, इसमें एक झिल्ली पाया जाता है। दोहरे झिल्ली में पाया जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया, केंद्रक और क्लोरोप्लास्ट, इसमें यानी कि डबल झिल्ली पाया जाएगा, डबल, डबल मेम्ब्रेन। और झिल्ली अनुपस्थित होता है राइबोसोम, माइक्रोबॉडी और तारक का, इसमें झिल्ली होता ही नहीं, ये वैसे ही पड़ा रहता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ये क्वेश्चन कर रहा है न्यूक्लिक एसिड का खोज किसने किया था? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, फ्रेडरिक मिक्सचर। इन्हों, इन्होंने ही न्यूक्लिक एसिड का खोज किया था। और न्यूक्लिक एसिड कहाँ पाया जाता है? केंद्रक में डीएनए में पाया जाता है न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। और इन्होंने ही RNA का सिंगल हेलिक्स मॉडल प्रस्तुत किया था। और डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने प्रस्तुत किया था? डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल प्रस्तुत किया था वाटसन एवं क्रिक ने, लेकिन सिंगल मॉडल, सिंगल मॉडल प्रस्तुत किया था RNA का, RNA का सिंगल मॉडल प्रस्तुत किया था यही फ्रेडरिक मिक्सचर ने ही, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है डीएनए नहीं पाया जाता, यानी इनमें से कहाँ डीएनए नहीं पाया जाता? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कोशिका द्रव्य। कोशिका द्रव्य में डीएनए नहीं पाया जाता। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको कहीं भी किसी भी सेट में कहीं भी आपको एग्जाम के पेपर में आपको मिल जाएगा। यानी केंद्रक में भी अपना डीएनए होता है, सूत्रकणिका जिसे हम माइक्रो, सूत्रकणिका जिसे हम माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं, इसमें भी अपना डीएनए होता है, और क्लोरोप्लास्ट में भी अपना डीएनए होता है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी सही है, यानी कोशिका द्रव्य में अपना डीएनए नहीं पाया जाता है, ठीक है। अगला ये बाईस नंबर क्वेश्चन करा है जीन का खोज किसने किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जॉनसन। याद रखने की जरूरत है जॉ से जीन और जॉ से जॉनसन। तो जीन का खोज जॉनसन ने किया था। मेंडल ने क्या किया था? ये जेनेटिक्स यानी जीन से जो जीन पर जो स्टडी करते हैं उसे हम जेनेटिक्स कहते हैं। तो जेनेटिक्स के फादर हम मेंडल को मानते हैं। और स्वानसन और फ्लेमिंग के बारे में आप लोग जानते ही होंगे, जैसे कि हमने पिछले एक वीडियो में आपको कवर कर रखा है। तो जीन का खोज जॉनसन ने किया था, जॉ से जॉ याद रखना है, ठीक है। और इसके नीचे नोट करके लिखा हुआ है ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के अनुसार जो है मानव शरीर में तीस हज़ार जीन पाए जाते हैं, इसे भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट ये क्वेश्चन है, सूत्रकणिका में राइबोसोम होते हैं, यानी किस प्रकार के राइबोसोम होते हैं? सूत्रकणिका जिसे हम इंग्लिश में माइक माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। तो सूत्रकणिका आप लोग को तीन चार बार ये शब्द आपके सामने आ गया तो आप लोग समझ गए होंगे, यानी सूत्रकणिका जिसे हम माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। तो इसमें सत्तर एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। राइबोसोम दो प्रकार के होते हैं, एक सत्तर एस और दूसरा अस्सी एस। तो सूत्रकणिका यानी कि सूत्रकणिका जिसे हम माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं उसमें सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है। ठीक है, चलिए, और आज इतना फास्ट में इसलिए निकल रहे हैं क्योंकि ये वन शॉट वीडियो है, अगर डिटेल में पढ़ना हो तो पीछे जा करके आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, कोशिका की सफाई कर्मी किसे कहा जाता है? जैसे कि पहले ही, पहले ही क्वेश्चन हमने बताया, कोशिका की सफाई कर्मी लयनकाय कहते हैं। लयनकाय को ही इंग्लिश में हम लाइसोसोम कहते हैं। ठीक है, सूत्रकणिका को इंग्लिश में लयनकाय को लाइसोसोम, सूत्रकणिका को माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडी को यानी गोल्जी काय को गोल्गी बॉडी और राइबोसोम को राइबोसोम ही कहते हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए लयनकाय हो जाएगा। ठीक, चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन तरफ चलते हैं। ये कह रहा है कोशिका के सबसे छोटा अंग कौन सा है? तो कोशिका में सबसे छोटा अंग राइबोसोम होता है, यानी कि ये बहुत ही बिंदु आकार का होता है और लाखों करोड़ों में पाया जाता है एक कोशिका के अंदर। तो राइबोसोम इसका सही आंसर रहेगा, कोशिका के सबसे छोटा अंग हो जाता है राइबोसोम। ठीक है, चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कोशिका में सबसे पहले बनने वाले अंगक हैं, सबसे पहले कोशिका में बना था वह है आपका माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, जिसे हम हिंदी में सूत्रकणिका कहते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है माइटोकॉन्ड्रिया को कहाँ खोजा गया था? तो माइटोकॉन्ड्रिया को यकृत कोशिका से खोजा गया था। ठीक है, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यकृत जिसे हम इंग्लिश में लीवर कहते हैं। ना तो फेफड़ा हो जाएगा, ना हृदय हो जाएगा, ना पेट हो जाएगा। पेट यानी स्टमक, हृदय जिसे हम हार्ट कहते हैं और फेफड़ा जिसे हम लंग्स कहते हैं। ठीक है, और यकृत यानी कि लीवर, तो लीवर कोशिका से माइटोकॉन्ड्रिया को खोजा गया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है लाइसोसोम कहाँ सर्वाधिक पाया जाता है? तो आपको ध्यान रखना है लाइसोसोम जो है सर्वाधिक पाया जाता है WBC में, कुफर कोशिका में, किडनी कोशिका में, प्लीहा कोशिका में, अग्नाशय में, इन सभी में, यानी कि इन सभी में जो है लाइसोसोम अधिक मात्रा में पाया जाता है। साथ ही साथ हड्डी की कोशिका में भी और यकृत कोशिका में भी, इन सब में लाइसोसोम ज़्यादा पाया जाता है, क्योंकि इन सब में यानी कि पदार्थ को मारने के लिए कुछ ज़्यादा ही अमाउंट में लाइसोसोम की आवश्यकता पड़ती है, इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी एफ हो जाएगा। ठीक है, उनतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, यह कह रहा है लवक का खोज किसने किया? तो लवक का खोज किया था अर्नेस्ट हेकल ने। लवक कौन है? यही क्लोरोप्लास्ट और जो है वही लवक है। हालांकि ये तीन प्रकार के होते हैं, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। तो आप सीधे याद रखना है लवक का खोज अर्नेस्ट हेकल ने किया था। नेक्स्ट तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है प्रकाश संश्लेषण का स्थल कौन सा है? तो प्रकाश संश्लेषण का स्थल है क्लोरोप्लास्ट। अगर इससे और डीप में जाए तो यहाँ पे आपको थैलेकोइड मिल जाएगा, फिर उसके बाद क्लोरोफिल मिल जाएगा, लेकिन मोटा मोटी याद करना है कि प्रकाश संश्लेषण का स्थल होता है क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट हमारा इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, यह कर रहा है पादप का रसोई घर। तो पादप का रसोई घर भी हम क्लोरोप्लास्ट को ही कहते हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एक बत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है केंद्रक के पास कौन सा ई आर पाया जाता है? ई आर यानी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी कि अंतर्द्रव्ययी जालिका। तो याद रखिए केंद्रक के पास जो पाया जाएगा वो पाया जाएगा रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जो कि प्रोटीन का निर्माण करता है। और अगर केंद्रक से दूर, तो केंद्रक से दूर स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी कि चिकनी अंतर्द्रव्ययी जालिका। तो यहाँ पूछ रहा है केंद्रक के पास, तो इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी खुरदरी अंतर्द्रव्ययी जालिका। तैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है गोल्जी बॉडी का अन्य नाम क्या है? तो जैसे गोल्जी बॉडी का नाम लिपोकॉन्ड्रिया, डिक्टियोसोम, ट्रैफिक पुलिस और ये सभी। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, यानी कि गोल्जी बॉडी का नाम ये सभी है, यानी ट्रैफिक पुलिस भी इसे कहते हैं, इसके काम के हिसाब से इसका नाम दिया गया है। जब पादप कोशिका में अगर गोल्जी बॉडी चले जाए तो उसे डिक्टियोसोम के नाम से जानते हैं, और दूसरा एक नाम इसका लिपोकॉन्ड्रिया भी है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि ये सभी इसका सही आंसर है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है मानव में अर्धसूत्री विभाजन किस कोशिका में होता है? तो जनन कोशिका में जो है अर्धसूत्री विभाजन होता है, बाकी सभी कोशिका में समसूत्री विभाजन होता है, और तंत्रिका कोशिका में न के बराबर विभाजन होता है। यकृत कोशिका में सबसे ज़्यादा विभाजन होता है, ठीक है, इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जनन कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होता है। अगर यहाँ पे समसूत्री विभाजन हो जाए तो फिर वही आने वाला है, चार ठो आँख आ जाएगा, चार ठो हाथ आ जाएगा, चार ठो पैर आ जाएगा, दो ठो सड़ आ जाएगा, तो ये विचित्र हो जाएगा, इसलिए वहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन पाया जाता है, ठीक है। ठीक है, चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है बच्चे का लिंग निर्धारण किसके गुणसूत्र से होता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाने वाला है, यानी पिता के गुणसूत्र से ही, यानी कि बच्चे का जो लिंग निर्धारण होता है वो पिता के गुणसूत्र से होता है, यानी कि पैदा होने वाला लड़का है या लड़की है ये निर्धारित पिता के गुणसूत्र से होता है, ना कि माता के गुणसूत्र से। लेकिन समाज में जो भ्रांतियाँ फैल रही है, यानी कि उसमें हर हर कोई माता का ही दोष देता है कि इसके वजह से ही यहाँ पे लड़की पैदा हो रहा है या फिर लड़का पैदा हो रहा है। तो यह ध्यान रखना है कि बच्चे का लिंग निर्धारित होता है पिता के गुणसूत्र से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, ये कह रहा है एलोसोम क्रोमोसोम में कौन सा विभाजन होता है? देखिए क्रोमोसोम को दो भागों में बांटा गया है, टोटल छियालीस क्रोमोसोम है, यानी कि तेईस जोड़ी। इन तेईस जोड़ी में से बाईस जोड़ी को बांटा गया है ऑटोसोम में। ऑटोसोम यानी कि अगर जाना है तो बाईसों का बाईस एक ही प्रकार का जाएगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होने वाला है। लेकिन अंतिम जोड़ी जो तेईसवां जोड़ी होता है इसमें से एक एक्स जाएगा, एक वाई जाएगा, तो फिर लड़का हो जाएगा। अगर दोनों में से एक्स एक्स चला जाए तो लड़की हो जाएगी। तो ये होता है एलोसोम, यानी कि अंतिम का जो ये छियालीस के बाद दो, यानी कि चौवालीस के बाद जो दो क्रोमोसोम है, यानी एक जोड़ी है जो है, तो एक जोड़ी एलोसोम होता है, तो इसमें अर्धसूत्री विभाजन पाया जाता है, यानी यही है जनन कोशिका, ठीक है। तो इसमें अर्धसूत्री विभाजन हो जाएगा एलोसोम क्रोमोसोम में। अब बाकी जो ये छियालीस में से चौवालीस जो बचा है, ये चौवालीस है ऑटोसोम, तो ध्यान रखना है। तो एलोसोम यानी कि जो लिंग निर्धारित करता है, तो इसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है, यानी जनन कोशिका इसी को कहते हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इनमें से कौन सा केंद्रक का भाग नहीं है? तो देखिए राइबोसोम, केंद्रिका, गुणसूत्र, जीन। देखिए केंद्रक में ही जीन पाया जाता है और जीन गुणसूत्र वहीं पाया जाता है, और केंद्रक तो केंद्रिका यानी कि केंद्रक के अंदर में जो स्पॉट बना आता है वो केंद्रिका कहलाता है, इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि राइबोसोम केंद्रक में नहीं पाया जाता बल्कि केंद्रक से बाहर पाया जाता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए हम चलते हैं अड़तीस नंबर क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन कर रहा है कोशिका के अंदर जेली जैसा पदार्थ क्या कहलाता है? तो कोशिका के अंदर जेली जैसा पदार्थ कोशिका द्रव्य कहलाता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कोशिका द्रव्य। ये यानी कि पारभासी होता है, यानी कि थोड़ा थोड़ा दिखता है, और चयनात्मक झिल्ली होता है, यानी इसमें कुछ कुछ जो पार्ट है वो अंदर जा सकता है, बाहर जा सकता है, यानी कि अपने हिसाब से ये कंट्रोल करता रहता है, यानी ये कोशिका द्रव। तो जेली जैसा पदार्थ कोशिका द्रव कहलाता है। तो अड़तीस नंबर सही हो गया। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है इनमें से कौन सा कोशिका नहीं है? तो देखिए rbc भी कोशिका है, जीवाणु भी कोशिका है जिसे बैक्टीरिया कहते हैं, शुक्राणु भी कोशिका जिसे स्पर्म कहते हैं, और विषाणु, विषाणु एक वायरस है, यानी विषाणु इसे हम कोशिका नहीं कह सकते क्योंकि ये जीवित की तरह व्यवहार नहीं करता है। जब प्रकृति में पाया जाता है तो ये निर्जीव की तरह व्यवहार करता है। जैसे ही कोई होस्ट सेल मिल जाए, यानी कि या तो जंतु का या फिर कोई पादप का अगर शरीर मिल जाए तो वहाँ पे ये फिर जीवित की तरह व्यवहार करने लगता है, यानी कि ये डुअल नेचर शो करता है, इसलिए इसे कोशिका सिद्धांत का अपवाद मानते हैं, तो इसलिए इसे कोशिका नहीं मानते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा है प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है, तो प्लाज्मा झिल्ली प्रोटीन और लिपिड से मिलकर बना होता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ए एवं बी दोनों। जैसे कि प्रोटीन का निर्माण कौन करता है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और लिपिड का निर्माण करता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो ये दोनों जो बना बना करके प्लाज्मा झिल्ली बनाता है। ठीक है, प्लाज्मा झिल्ली को ही कोशिका झिल्ली भी कहते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ए एवं बी दोनों। चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन, कौन सा कोशिकांग केवल पादप में पाया जाता है? यह ग्रुप डी का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर एग्जाम में पूछा जाता है हालांकि, लेकिन 2022 के एग्जाम में, 2018 के एग्जाम में जो भी ग्रुप डी का एग्जाम हुआ है उन सब में ये कहीं ना कहीं किसी न किसी सेट में यानी कि ये पूछा ही गया है। यानी कोशिका में, यानी कि कौन सा कोशिकांग केवल पादप में पाया जाता है, तो सिर्फ और सिर्फ पादप में पाने पाया जाने वाला है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लवक, जो प्रकाश संश्लेषण में मदद करता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी लवक सिर्फ और सिर्फ पादप में पाया जाएगा। और लाइसोसोम, लाइसोसोम सिर्फ और सिर्फ जंतु में पाया जाएगा, यानी कि लवक जो है पादप में पाया जाएगा, जंतु में नहीं, लेकिन लाइसोसोम जंतु में पाया जाएगा, पादप में नहीं। बाकी माइटोकॉन्ड्रिया और रसधानी दोनों में पाया जाता है। बयालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है अनुवांशिक सामग्री के वाहन कौन करता है? तो अनुवांशिक सामग्री को जीन जो है अपने साथ वहन करता है, यानी कि जीन में ही सारा का सारा इन्फॉर्मेशन कोडिंग रहता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अनुवांशिक सामग्री का वाहक होता है जीन। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कौन सा अंग औषधि एवं विष के जहरीले प्रभाव को खत्म कर देता है? तो आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे लाइसोसोम होना चाहिए, नहीं, यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर, एक सेकेंड रुक जाइए, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। हालांकि अगर यहाँ पे पूछ ले इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में कौन सा, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या फिर रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तो वहाँ हो जाएगा एस ई आर, यानी कि स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। लेकिन अगर वैसे मोटा मोटी पूछ दे कि कौन सा है तो ये ई आर हो जाएगा, यानी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि ये विष को जो है क्षमता खत्म कर देता है, यानी कि वो विष का जो जहरीला प्रभाव है उसे समाप्त कर देता है। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन कर रहा है अधिकांश कोशिकीय प्रक्रिया के लिए ऊर्जा मुद्रा कौन सा होता है? तो यानी कि ऊर्जा मुद्रा यानी कि एटीपी, एटीपी ही है जो कोशिका के लिए ऊर्जा मुद्रा का काम करता है, यानी कि एडिनो ट्राई एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, इसी के रूप में ऊर्जा का स्टोर होता है। तो इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये ग्रुप डी में कई बार पूछा गया है और सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, लेकिन खास करके रेलवे का एग्जाम को ध्यान में रखते हुए ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ठीक है, इसके बाद ये क्वेश्चन कर रहा है प्रोकैरियोटिक राइबोसोम की उप इकाई क्या होती है? जैसे कि आपको बताया था कि प्रोकैरियोटिक में पाया जाता है सत्तर एस और यूकैरियोटिक में पाया जाता है अस्सी एस, लेकिन ना तो यहाँ पे सत्तर एस दिख रहा है और ना ही यहाँ पे अस्सी एस दिख रहा है, यानी कि यहाँ पे उप इकाई पूछ रही है, यानी कि इन सत्तर एस को दो भागों में बांटा गया है, एक पचास एक्स और एक तीस एस, यानी पचास और तीस मिला करके हो गया सत्तर। आपको लग रहा होगा पचास और तीस अस्सी होता है, मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बताया था कि पचास और तीस सत्तर क्यों होता है, क्योंकि एस यानी कि स्वेटवर इकाई, यानी कि इसका उप इकाई है, इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पचास एस और तीस एस मिला करके इसे सत्तर एस कहते हैं। ठीक है, तो पैंतालीस नंबर का आंसर हो गया। इसके बाद चलते हैं छियालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, ये कह रहा है मानव कोशिका में ग्लूकोज के विघटन के लिए आवश्यक है। तो देखिए मानव कोशिका में ग्लूकोज के विघटन के लिए ऑक्सीजन बहुत ही आवश्यक है, इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी ए हो जाएगा, ऑक्सीजन। ये कह रहा है स्लाइडन एवं स्वान का कोशिका सिद्धांत किस पर लागू नहीं होता? तो ये विषाणु हो जाएगा, यानी विषाणु पर कोशिका सिद्धांत लागू नहीं होता है, ध्यान रखने की जरूरत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है स्वतंत्र अस्तित्व के सक्षम जीव की सबसे छोटी इकाई तो कोशिका हो जाएगा, यानी कि ये स्वतंत्र रूप से निर्वाह कर सकता है अपना जीवन। अगला क्वेश्चन कह रहा है किस कोशिका को कोशिका का मास्टर कहते हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नाभिक। यहाँ पे नाभिक लिखा गया है, नाभिक हो जाएगा, नाभिक कोशिका का मास्टर होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट ये क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सा अंग केवल जंतु में पाया जाता है? तो केवल जंतु में पाया जाने वाला है, हो गया ऑप्शन नंबर ए लाइसोसोम, यानी कि लाइसोसोम पादप में नहीं पाया जाता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो गया। आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कह रहा है कोशिका का कार्यात्मक क्रिया का नियंत्रण कौन करता है? तो कोशिका का कार्यात्मक क्रिया का नियंत्रण केंद्रक करता है, जिसे हम nuclius कहते हैं, इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो गया। अब आपको ये पूरा का पूरा सेल चैप्टर का वन शॉट में आपको एनालिसिस हो चुका है, यानी कि रिवीजन हो चुका है। अब आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको इक्यावन में से कितना सही हुआ। आपको जो भी सही हुआ उसको ऊपर में लिखना है और वहाँ पे स्लैश मार के इक्यावन नंबर में लिख देना है, यानी कि कितना आपने सही किया वो आपको कमेंट में ज़रूर बताना है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।